आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now Hi Friends Our Question is Diagram of Earth is given, Answer the Question अब यह आपका जो पटिकुरा Earth का Diagram है इसके उपर हमसे कुछ Question पूछे गए है Label the Reason marked as 1, 2, 3 and 4 अगर हम बात करते हैं आपके A की तो आपका जो 1 है वो है आपका Earth Crust फिर हम बात करते हैं आपके Second जो है यह आपका क्या है? यह आपका है Mental अगर हम Third की बात करते हैं तो आपका जो यह Third है वो क्या है? यह है आपकी Outer Core और अगर हम Fourth की बात करते हैं तो हमारा जो Inner है यह है आपकी Inner Core अब अगर हम बात करते हैं आपके A का Answer तो हो गया अब हम बात करते हैं आपके B की Give Thickness of the Above Four Regions तो अगर हम बात करते हैं आपके B part की तो B में हमें अगर थिकनेस बात करनी हो आपके Earth crust की तो ये होती है 20 to 25 miles के around फिर हम बात करते हैं आपके mantle की थिकनेस कितनी होती है तो वो होती है आपकी 1800 miles तक फिर हम बात कर सकते हैं आपके outer core की थिकनेस कितनी होती है तो वो होती है आपकी 1400 miles तक अगर हम बात करते हैं आपके inner core की थिकनेस की तो वो होती है आपकी 800 miles तक अब हमारा third question जो है name important elements present in these regions तो आपका जो earth crust के अंदर जो present होते हैं वो होते हैं silica और silica के साथ-साथ आपका aluminium भी हमें देखने को मिलता है फिर हम बात कर सकते हैं आपके particular mental के अंदर जो आपके elements present होते हैं वो होते हैं आपके silica silica के साथ आपका present होता है magnesium और magnesium के साथ-साथ आपका हमें देखने को मिलता है मैंगनीज भी फिर हम बात कर सकते हैं आपके जो next हमें देखने को मिलता है आपका outer core के अंदर हमें क्या देखने को मिलता है outer core और inner core के अंदर हमें iron देखने को मिलता है iron के साथ साथ आपका nickel भी देखने को मिलता है फिर हम बात करते हैं हमारे इस question के D part की give alternative name of the central core part of the earth and that of mental अगर हम बात करते हैं मारे D part की तो central core को हम क्या बोल सकते हैं central core जो है इसका दूसरा नाम या alternative name है bariosphere फिर हम बात कर सकते हैं आपकी जो mental है इसको हम क्या बोलते हैं इसको हम बोलते हैं आपका pyrosphere फिर आपका है E part Name the galaxy to which our solar system belongs तो आपकी जो galaxy है वो आपकी है आकास गंगा आकास गंगा या फिर हम कह सकते हैं आपकी Milky Way Milky Way galaxy So these are the answers of our question with this. Thank you. आप चार्सो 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 पर